हेलो दोस्तों, रेलवे कंपनी इरकॉन के बारे में हम बात करने वाले हैं। फाइनल रिजल्ट्स और डिविडेंड दोनों ही बाहर हुए हैं इरकॉन के केस में। देखिए, सबसे पहले अगर हम इरकॉन के प्राइस परफॉर्मेंस की ही बात करें तो एक साल पहले लगभग चालीस रुपए के आसपास शेयर प्राइस था और अभी आप देखेंगे ठीक उसका डबल, मतलब एक बहुत ही अच्छा जो भी इन्वेस्टर्स हैं उनके लिए पिछले एक साल में इरकॉन के द्वारा एक्सपीरियंस रहा है। अब रिजल्ट्स कैसे आए हैं और डिविडेंड कैसा आया है तो देखिए, एक रुपया बीस पैसे का फाइनल डिविडेंड इरकॉन की तरफ से आया हुआ है। डेट्स अभी तक आई नहीं है और पेमेंट एजीएम के बाद में होगा। और हमने पिछले कुछ सालों से देखा हुआ है कि जो एक्स डेट रिकॉर्ड डेट है वो जनरली सितंबर के महीने में आ रहा है। यस, मई के महीने में डिविडेंड का तो रिकमेंडेशन हो गया है, लेकिन तीन चार महीने लग जा रहे हैं फाइनल डिविडेंड का जो रिकॉर्ड डेट है वो आते आते। अब इस साल कैसा रहेगा हमको बाद में पता चलेगा। अब एक रुपया अस्सी पैसे का इंटरिम डिविडेंड ऑलरेडी इरकॉन की तरफ से आया हुआ था और दोनों डिविडेंड को अगर हम ऐड कर लेते हैं तो तीन रुपया का पूरे साल में डिविडेंड हो रहा है। और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग हो जाता है। देखिए, अस्सी रुपए में तीन रुपया का डिविडेंड लगभग चार परसेंट से थोड़ा कम का डिविडेंड यील्ड होता है, लेकिन हमने इरकॉन को 35, 40, 45 के लेवल पर भी देखा है। तो समझ लीजिए 40 के लेवल में कोई इन्वेस्टर है जो जैसे पिछले साल का जो शेयर प्राइस था, तो उनके लिए तो 7.5, साढ़े सात परसेंट की एक मजबूत डिविडेंड यील्ड हो रही है और जो वेल्थ क्रिएशन है वो भी हो रही है। पिछले अगर फाइनेंशियल ईयर 22 में देखें तो दो रुपया का उनके द्वारा डिविडेंड आया हुआ था। तो डिविडेंड भी हम देख रहे हैं दो रुपया से तीन रुपया, मतलब 50% डिविडेंड भी इंक्रीज हुआ है। अब कैसे रिजल्ट्स रहे हैं तो देखिए, सबसे पहले रेवेन्यू कमाई कैसी हुई है, 43% रेवेन्यू इंक्रीज हुए हैं 6,910 करोड़ से 9,921 करोड़, तो रेवेन्यू बढ़े हैं। एबिटा 44% बढ़ा है, प्रॉफिट बिफोर टैक्स बढ़ा है 44.8% और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी आप देख सकते हैं अभी 777 करोड़ यहां पर बढ़ता हुआ नजर में आ रहा है। तो ये है फाइनल प्रॉफिट के नंबर जो कि पिछली बार 544 करोड़ के थे, तो 42% प्रॉफिट भी बढ़े हैं। तो देखिए अभी जो नंबर है 777 करोड़, अभी अगर मैं स्क्रीनर में बताऊं क्योंकि अपडेट होने में समय लगेगा, 751 करोड़ बता रहा है। तो अभी मार्केट कैप 7,500 करोड़ के आसपास में है और 777 करोड़ का अगर प्रॉफिट हो रहा है तो पी रेशियो अब 10 से और कम हो जाएगा। अब मार्केट ने पिछले अगर हम एक साल की बात करते हैं तो इरकॉन के जो केस है वहां पर री रेट किया है, क्योंकि उनको मीडियन पीई जो है इससे पहले 6.77 के आसपास मिला हुआ था, अभी आप पी रेशियो देखेंगे 10 के आसपास है। तो हाई पी मिला हुआ है, इसका मतलब क्या है कि मार्केट एंटिसिपेट कर रही है हाई ग्रोथ को, जो कि अभी तो हमको देखने को मिल रहा है। ये एक पॉजिटिव नंबर आए हुए हैं। क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी देखिए ऑपरेटिंग रेवेन्यू 31% बढ़ा है, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी आप देखिए लगभग 26% बढ़ा है, 248 करोड़ का क्वार्टरली यहां पर प्रॉफिट देखने को मिल रहा है इरकॉन की तरफ से। तो एक मजबूत Financial year results IRCON की तरफ से आ रहे हैं। अब हम ऑर्डर बुक के बारे में बात करें उससे पहले दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे ऐप अर्ली फाइनेंशियल AZadi को सबसे ज्यादा वेरीफाइड स्टूडेंट टेस्टिमोनियल्स मिले हैं। इस ऐप पे हम लेटेस्ट स्टॉक portfolio जो बड़े फंड मैनेजर्स के हैं उनको हम एनालिसिस करते रहते हैं। फ्री इन्वेस्टिंग वीडियोस और लर्निंग मटेरियल्स रेगुलर इस ऐप में हम शेयर करते रहते हैं और साथ-साथ लाइव क्लासेस भी होती रहती है और कुछ courses भी हैं जो बड़े डिस्काउंट में आप अवेल कर सकते हैं, जहां पर पूरा प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन और लर्निंग पर फोकस है। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक को दिया हुआ है। अगर हम मार्जिन की बात करेंगे 7.57% के आसपास है। देखिए जब हम इरकॉन की बात कर रहे हैं उनके बिजनेस की, तो रेलवे कंस्ट्रक्शन कंपनी आप मान सकते हैं, जैसे टनल बनाने का काम है या लाइन डबल करने का काम है, तो उस केस में इरकॉन एक इंपॉर्टेंट नाम बनकर आता है। सिमिलरली एक और कंपनी है आरवीएनएल, रेल विकास निगम, उनका भी कुछ इस तरीके का काम है। तो रेलवे के कुछ भी एग्जीक्यूशन रिलेटेड प्रोजेक्ट होते हैं, डबल करना या टनल बनाने का या ब्रिज बनाने का, तो उस समय में इरकॉन का काम आता है। तो ये जो बिजनेस है यहां पर स्टेबल मार्जिन है, बहुत ये हाई मार्जिन बिजनेस नहीं है, लेकिन यहां पर जरूरी क्या है कि मार्जिन स्टेबल रहे, यहां पर प्रॉफिट होता रहे और ऑर्डर बुक भी बढ़ता रहे। तो देखिए ऑर्डर बुक की जब हम बात कर रहे हैं, यहां पर पिछले साल ये जब रिजल्ट्स आए उससे पहले मैं पिछले साल के रिजल्ट्स को देख रहा था, तो पिछले साल तैंतालीस हजार करोड़ के ऑर्डर बुक थे। इस बार ऑर्डर बुक इनफैक्ट आप देखेंगे कम हुए हैं, पैंतीस हजार करोड़ के आसपास हुए हैं। अगर मैं रेवेन्यू देखता हूं तो ये देखिए रेवेन्यू 9,900 करोड़, मतलब 10,000 करोड़ के आसपास में रेवेन्यू है। दैट मींस रेवेन्यू के हिसाब से देखें तो ऑर्डर बुक लगभग तीन साल के से ज्यादा का ऑर्डर बुक है, मजबूत ही कहा जाएगा, लेकिन ऑर्डर बुक पिछले साल के कंपैरिजन में कम हुआ है। अब ये हमको देखना है, क्योंकि ये तो मैं सिर्फ रिजल्ट्स का फर्स्ट कट लाया हूं, यहां पर मैनेजमेंट का क्या कहना है ऑर्डर बुक के ऊपर, क्योंकि पिछले साल मैंने मैनेजमेंट के जो भी ट्रांसक्रिप्ट्स पढ़े हुए हैं तो मैनेजमेंट ने यही कहा था कि वो ऑर्डर बुक पर बहुत एग्रेसिव नहीं है, रेलवे पर बड़ी अपॉर्चुनिटी है, लेकिन चूंकि ऑर्डर उनका ऑलरेडी इतना मजबूत था तो नए ऑर्डर्स पर उनका उस समय में फोकस नहीं था। कब? ये 2022-23 में, और वो दिख भी रहा है क्योंकि ऑर्डर बुक है वो तैंतालीस हजार करोड़ के ऑर्डर बुक थे, फिर बहुत सारे ऑर्डर्स जो है वो खत्म हो गए होंगे और फिर नए ऑर्डर्स आए नहीं होंगे, तो ऑर्डर बुक्स यहां पर घटी है। तो अब तो फाइनेंशियल ईयर 23 ठीक है, पता चल गया, मैनेजमेंट ने भी कहा था कि हमारे ऑर्डर्स नहीं बढ़ने वाले हैं, तो वो चीज बिल्कुल समझ में भी आ रहा है। लेकिन अब फाइनेंशियल ईयर 24 आ गया है, 25 भी आने वाला है, तो यहां अब अगले एक दो साल में मैनेजमेंट का क्या यही रुख रहेगा कि ऑर्डर बुक को वो नहीं बढ़ाएंगे या अब वो एग्रेसिव होंगे, वो देखना रहेगा जब ट्रांसक्रिप्ट्स आएंगी और ज्यादा डिटेल्स आएंगी, और अगर कोई ब्रोकरेज रिपोर्ट आती है तो और ज्यादा हमको डिटेल यहां पर मिल सकती है। बाकी एक मजबूत नतीजे आए हैं जो हमको इरकॉन की तरफ से देखने को मिल रहा है। ईपीएस अगर हम देखें तो आठ से ज्यादा हुआ है, उसके कंपैरिजन में देखें तीन रुपया का डिविडेंड आ रहा है जो कि लगभग चालीस से चालीस परसेंट का यहाँ पर डिविडेंड पे आउट हो रहा है, जो कि ठीक ठाक डिविडेंड पे आउट भी कहा जाएगा, लेकिन ऑर्डर बुक पर मैनेजमेंट का फोकस बिल्कुल देखने जैसा रहेगा अगले कुछ दिनों में। सब्सक्राइब करके रखिएगा अर्ली फाइनेंशियल AZadi और हमारे ऐप को भी, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। धन्यवाद, thank you दोस्तों।